वल्कम बैक टू माई चैनल तो फ्रैंट्स मेरे सामने आप ये देख रहें हैו देखिए कुछ प्लास्टिक की बोतल में मैंने प्लांट्स लगाये हैं तो मेरे पास कमेंट आय थे कि प्लास्टिक बोतल में कौन-कौन से प्लांट लगाने चाहिए तो प्लास्टिक बोतल को आप कैसे यूज कर सकते हैं और कैसे कौन-कौन से प्लांट उन में लगा सकते हैं और कैसे आप प्लास्टिक बोतल के लिए मिट्टी तयार कर सकते हैं पूरी इनफोर्मेशन इस वीडियो में आपको मिल जाएगी तो वैसे मैं ज़्यादा plastic bottle का यूज करती नहीं हूँ क्योंकि मेरे पास जगह कम है मैंने बहुत सारे videos देखे हैं जिनमें जो की plastic bottle का garden बना के रखते हैं तो आप plastic bottle का यूज कर सकते हैं बहुत अच्छे से garden बनता है इनका और hanging basket के लिए भी बहुत अच्छे से यूज होते हैं इस तरीके से तो जिनके पास इस पेस ज़्यादा होता है हैंगिंग बासकिट की तरह यूज करने के लिए जगा ज़्यादा होती है तो उनके लिए ज़्यादा बैटर है प्लास्टिक बोटल आपका free में ही एक port तयार हो जाता है घर में hanging basket के लिए तो इनमें आप कौन-कौन से plant लगा सकते हैं उनके names आपको बताऊंगी तो सबसे पहले तो आपको इनमें मिट्टी कैसी रखने होनी चाहिए तो मिट्टी आप इनमें ऐसी रखे जिससे आपकी plastic bottle ज़्यादा भारी ना हो अगर plastic bottle ज़्यादा भारी होगी तो वो गिर जाएगी तो आपको करना क्या है आप इसमें एक हिसा coco peat लीजिए और एक हिसा आप इसमें rate लीजिए वर्मी कमपोस्ट थोड़ा आप उसमें fertilizer की तरह यूज कीजिए तो वर्मी कमपोस्ट और coco peat और rate ये तीन चीजों का mix आप करके plastic bottle के लिए मिट्टी बनाएगी बहुत अच्छी मिट्टी बन जाएगी coco peat से plastic bottle में जो हम मतलब मिट्टी तयार करेंगे coco peat उसे सूखने नहीं देगा और rate जादा भारी नहीं होने देगा plastic bottle को और वर्मी कमपोस्ट खाद की तरह हमारे इसमें soil में तयार हो जाएगा तो इन तीन चीजों का मिट्टी बनाएगी बहुत अच्छे से आपकी मिट्टी तयार हो जाएगी सबसे दूसरी जरूरी बात आपको drainage hole plastic bottle में बहुत अच्छा रखना है क्योंकि अगर plastic है तो plastic में वैसे ज़्यादा plant अच्छे से survive नहीं करते हैं तो आप जैसे ही इनमें पानी डालेंगे तो उनमें से पानी निकल जाए ऐसा drainage hole आपको इसमें बहुत अच्छा रखना है तीसरी जरूरी बात कि आपको इसमें plant को कैसे चूस करना है तो जो हमारे बड़े plant हैं जिनके stem मोटे होते हैं वो तो हम इनमें नहीं लगा सकते बिलकुल भी तो हमें करना क्या है जिन plants की हम cutting लगाते हैं और जो की छोटे छोटे plants होते हैं बहुत आसानी से जो grow कर जाते हैं वो plant आप प्लास्टिक बोटल के लिए ज्यादा यूज़ करेंगे तो ज्यादा बेटर है तो चलिए मैं बताती हूँ आपको कौन-कौन से plant है तो सबसे पहले तो आप ये देखे spider plant तो spider plant बहुत आसानी से grow हो जाता है आप किसी भी चीज में से लगा सकते हैं किसी प्लास्टिक डब्बे में या बोटल में कैसे भी आप लगाईए इसके पास से रणर निकलते हैं तो इन्हें हम कहीं पर भी मिट्टी में लगाएंगे महीं से हमारा नया plant तयार हो जाता है तो आप इसे भी प्लास्टिक बोटल में लगाईए बहुत अच्छा plant है और दूसरा plant है हमारा जैड plant ये plant हमारे ऐसे भी हैं जिनमें पानी भी कम चाहिए होता है तो plastic bottle में रोज रोज पानी डालने की बज़ाये आप ऐसे plant लगाईगे जिसमें पानी भी कम दलका है तो ये भी हमारा indoor plant है इसमें पानी कम दलता है एक दिन छोड़के दो दिन छोड़के आप डाल दी जिए खराब नहीं होने वाला और ये हमारा जो दूसरा plant है जैड प्लांट एक सरकुलेंट प्लांट है जिसमें पानी कम डलता है और कटिंग से बहुत आसानी से तयार हो जाता है तो ये भी आप प्लास्टिक बोटल में लगाई ये बहुत अच्छा प्लांट है और इसे भी देखिए ऐसे हैंगिंग बास्किट की तरह नीचे की साइड फैलते हैं तो अच्छे लगते हैं तो इसे भी आप यूज कर सकते हैं और तीसरा हमारा देखी ये है पोर्चूल का गुले दुफैरी भी बोलते हैं इसे तो ये मैंने इसमें कुछ कटिंग लगाई थी और देखे बहुत अच्छे से ग्रो हो गई हैं तो ये मैंने इस तरीके से कुछ डेकुरेट किया था ये कलर में पास ऐसे पड़े थे बेक देखे विए फौर नंबर है हमारा वैंटरिंग जिऊ वैंटरिंग जिऊ इतना अच्छा प्लांट है कि बहुत अच्छे से किस आप इसे किसी में भी लगा देंगे उसी में इसी में ही तैयार हो जाएगा तो ये देखिए छोटी सी प्लास्टिक बोतली है और इसमें कितन अच्छे से ये प्लांट बिल्कुल तयार हो रखा है तो वैंडिंग जियो में भी आप बहुत कम केर का प्लांट है पानी कम डालिए बहुत अच्छे से ग्रो होता रहता है तो इस तरीके से देखें आप इसे भी लगा सकते हैं फाइफ नंबर पर आएगा हमारा मनी प्लांट तो मनी प्लांट देखें प्लास्टिक बोटल में ही मैंने लगाया हुआ है और कितने अच्छे से इसकी ग्रोथ हो रखी है हैंगिंग बास्किट के लिए बहुत अच्छा प्लांट है मनी प्लांट भी तो आप मनी प्लांट को भी प्लास्टिक बोटल में ऐसे यूज कर सकते हैं इसके बाद नेक्स्ट प्लांट आएगा हमारा बेबी सन रोज तो बेबी सन रोज भी प्लास्टिक बोटल में बहुत अच्छे से सर्वाइव करता है इसमें भी पानी की मातरा कमी होती है तो आप इसे भी प्लास्टिक बोटल में लगाईए हैंगिंग मास्किट की तरह बहुत अच्छे से निच्ची की साइड फैलता है और बहुत सुन्दर भी प्लांट लगता है छोटे-छोटे इस पर फ्लावर आते हैं ये देखे रैड कलर के बेबी सन्रोज बोलते हैं इसे तो इसके बाद नेक्स्ट हमारा प्लांट आएगा बेबी टियर्स तो बेबी टियर्स की भी इतनी से इतनी कटिंग लग जाती है ये भी आप प्लास्टिक बोटल में लगाके ऐसे फैलाईए बहुत अच्छे से फैलता है और सबसे अच्छी यूसरे बात है इन प्लांट केशर कम होती है और इन्में पानी कम अब तो ऐसे फैलाँ प्लांट आपको ज्हादा यूज़ करने चाहिESE प्लाजिए प्लाज्टिक बोटन खेलें के लिए ज हूं और पानी कम के तो इनकी भी cutting देखे, इतनी से इतनी cutting लग जाती है, आप इसे भी plastic bottle में use कर सकते हैं, इसके बाद next plant हमारा है, turtle wine, turtle wine plant मुझे नहीं मिल रहा है, मेरे पास नहीं है, उसकी picks आप इसकीन पर देख सकते हैं, तो turtle wine plant इतना अच्छा है, जो कि cutting से बहुत आसानी से चल जाता है, औ प्लास्टिक बोटल में बहुत अच्छे से फ्यालता है, तो उसे भी आप प्लास्टिक बोटल में लगा सकते हैं, इसके अलावा प्लास्टिक बोटल जो होते हैं, उन्हें आप कैसे भी use कर सकते हैं, अपने mind से, अपने दिमाग से कोई भी shape आप उनकी काठ लीजे, कोई ये वेंडिंग जीओ की कुछ कटिंग लगाई हुई हैं, और कैसे फैल लगी हैं, तो बहुत अच्छे से वेंडिंग जो फैल जाता है, कम केयर का प्लांट है, इनमें सिर्फ आपको करना क्या है, जैसे ही हम प्लास्टिक बोटल में अपना गार्डन बनाते हैं, तो उसमे हर दस दिन में आपको लिक्विड बना के डालते रहाना चाहिए, लिक्विड आप किसी भी खाद से बना सकते हैं, जैसे की हमारा गोबर की खाद हो गई, तो आप उसे पानी में घूल के अच्छे से हर दस दिन में वो आप इनमें डालते रहिगे, या फिर वर्मी कमपोस् इन में तो बहुत अच्छे से आपके प्लांट प्लास्टिक बोतल में चलते रहते हैं तो फ्रेंट्स ये आई होप आपको मेरा ये वीडियो पसंद आए और पसंद आए तो प्लीज लाइक और शेयर जरूर करें तो इस वीडियो में इतना ही थैंक यू सो मॉच बाइबाइ लाइबाइबाइबान गड़ धाइबाएबाइबाइबाइबाइबा गजयो थैंक यू